दोस्तों, आप देख रहे हैं मौर्य जी न्यूज़ चैनल। सोन खनन से बेघर होंगे 400 आदिवासी परिवार। दोस्तों, जी हाँ, सोनभद्र जिले के दो पहाड़ियों के बीच जो सोना मिलने की जो सनसनीखेज खबर आई है दोस्तों, इससे 400 आदिवासी परिवार प्रभावित होंगे, वो बेघर हो जाएंगे। ये बात एक पेपर की कटिंग कटिंग के माध्यम से बताने वाले हैं। उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले के दो पहाड़ियों के बीच करीब तीन हजार से ज़्यादा सोना होने की पुष्टि हुई है। उन पहाड़ियों के इर्द गिर्द बसे 400 से ज़्यादा आदिवासी परिवारों को अभी से बेघर होने का डर सताने लगा है। दोस्तों, geological survey of India GSI द्वारा सोनभद्र जिले में सदर तहसील क्षेत्र की सोन पहाड़ी और हरदी पहाड़ी में तीन हजार टन से ज़्यादा सोना होने की पुष्टि के बाद यहाँ ई टेंडरिंग की सरकारी प्रक्रिया शुरू हो गई है। इन खदानों से निकले सोना की वजह से भले ही देश दुनिया में सोनभद्र का नाम सबसे ऊपर आ जाए, लेकिन इसका दूसरा पहलू यह है कि सोन पहाड़ी में खनन से पनारी गांव पंचायत के ढाई सौ परिवार और हरदी पहाड़ी से खनन से हरदी, पिडरा, दो, दो, दोहर व पिपरहवा गांव के 200 आदिवासी परिवार बेघर होने यानी विस्थापित होंगे। सोनभद्र आदिवासी बाहुल इलाका है और अल्पभूमि के मालिक बैगा और और गौड़ जात के आदिवासी कृषि एवं जंगली जानवरों के शिकार के जरिए अपने परिवार का जीवन यापन करते हैं। यदि इन्हें बेघर होना पड़ा तो ये तय है कि इन्हें झोपड़ी के अलावा अपने बीघे दो बीघे जमीन से भी हाथ धोना पड़ेगा। हालांकि राज्य सरकार की ओर से प्रशासन मुआवजे के तौर पर कुछ रकम जरूर देगा। ग्राम पंचायत पंडराक्ष के पूर्व ग्राम प्रधान और वनवासी सेवा आश्रम से जुड़े पर्यावरण कार्यकर्ता रामेश्वर गौड़ बताते हैं, पंडरक्ष ग्राम पंचायत क्षेत्र में हरदी, पिंडरा, दोहर और पिंडराहवा गांव आते हैं। यहाँ ज़्यादातर बैगा और गोंड आदिवासी समुदाय के लोग रहते हैं। गांव हरदी पहाड़ी के तीन तरफ से बसे हैं। इस इलाके से अब निश्चित तौर पर आदिवासियों को विस्थापित किया जाएगा। गोंड बताते हैं कि आदिवासी अपने बीघे दो बीघे कृषि भूमि और जंगली जानवरों की चोरी छिपे शिकार कर अपना जीवन यापन कर, करते हुए आए हैं। विस्थापन से उनके सामने रोजी रोटी का संकट पैदा होगा। उन्होंने एक सवाल के जवाब में कहा, सरकार मुआवजे के तौर पर निश्चित रकम देगी, जिसे दो, जिससे दोबारा कृषि भूमि खरीद पाना असंभव है।
बेहतर ये होगा कि सरकार भूमि के बदले भूमि और घर के बदले घर मुआवजे में दे। रामेश्वर गौड़ के मुताबिक सोन पहाड़ी से खनन होने से पनारी गांव पंचायत के ढाई सौ परिवार और हरदी पहाड़ी से में खनन होने से पनरस गांव के दो सौ परिवार बेघर होंगे। दोस्तों तो ये सभी को घर के बदले घर मिलना चाहिए, अच्छा घर मिलना चाहिए और खेत के बदले खेत उससे अधिक कीमत का अच्छा से अच्छा मिलना चाहिए उन लोगों को, होना यही चाहिए। दोस्तों आप बताएं कमेंट के माध्यम से ये न्यूज़ कैसी रही। धन्यवाद दोस्तों, लाइक कमेंट शेयर जरूर करें, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।